हाय, कितना अच्छा होता यदि तू भी इस शुभ दिन यह समझ पाता कि किन बातों में तेरी शांति है, परंतु अभी वे बातें तेरी आंखों से छिपी हुई हैं। संत लूकस का सुसमाचार अध्याय 19 पद संख्या 42। आज का शुभ संदेश सदाचारी ही ईश्वर के मुक्ति विधान के दर्शन करेगा। सदाचारी ही ईश्वर के मुक्ति विधान के दर्शन करेगा। आज के सुसमाचार में प्रभु यीशु मसीह यरूशलेम के भाग्य के बारे में विलाप करते हैं, जो प्रभु के नाम पर आने वाले का अस्वीकार करता है वो स्वयं प्रभु को अस्वीकार करता है। इसलिए प्रभु कहते हैं, कितना अच्छा होता यदि तू भी इस शुभ दिन समझ पाता किन बातों में तेरी शांति है। और कहते हैं आगे, अभी वे बातें आपकी आंखों से छिपी हैं। पद संख्या 41। इसका परिणाम क्या होगा? परिणाम यह होगा कि यरूशलेम को घेर लिया जाएगा, नष्ट किया जाएगा और उनके अंदर जो नागरिक हैं उनको मार दिए जाएंगे। एजेकियल अध्याय 4 पद संख्या 1 से 2 कहते हैं, यरूशलेम के विरुद्ध की गई भविष्यवाणी और बाबुल के पतन के भजनकार के चित्रण याद दिलाने वाले शब्दों में विनाश का वर्णन किया गया है। ये इसलिए जब प्रभु को हम अनुसरण नहीं करते, उनका शब्दों को अपने जीवन में आत्मसात नहीं करते, प्रभु को हम लोग अपने जीवन में जगह नहीं देते, हमारा आंतरिक जीवन में नष्ट होता है। प्रभु शायद यरूशलेम की बात करते हैं, लेकिन हमारे आध्यात्मिक जीवन को प्रभु वो रखने के लिए कोशिश करते हैं। किस प्रकार हम अपने आध्यात्मिक जीवन में प्रभु को समय देते हैं, प्रभु को जगह देते हैं, प्रभु को बुलाते हैं। क्या मेरे पास वक्त है प्रभु के लिए दैनिक जीवन में, खास करके इतवार के दिन, या मैं अपने ही जीवन में डूबा रहता हूं, कुछ नहीं करने का, लेकिन अपने जीवन में व्यस्त। आइए आज हम अपने आप को पूछें, मेरा आध्यात्मिक जीवन में प्रभु कितने गूढ़ हैं। आमीन।